आप सभी का home science classes में स्वागत है। आप सभी को पता है home science का महा Practice Set चल रहा है, जिसमें आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चंस कराए जाते हैं। तो अभी आपका Textile के टॉपिक्स चल रहे हैं, तो जिसमें हमारा नेक्स्ट टॉपिक है रेशम, ठीक है। तो इसके बारे में इसके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे किसी भी स्टेट के क्वेश्चन हो, आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो अगर आप home science के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, रेशम के भौतिक गुण निम्नलिखित है। तो रेशम के कौन कौन से गुण देखने को मिलता है? क्योंकि ये चिकना होता है, चिकना सूत्र, और दूसरा आता है आपका संयत दीर्घीकरण। नेक्स्ट है, रेशम के धागे के उत्पादन के लिए कोवा, जिसे कोकून कहते हैं, कि परस्करण के चरणों को सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो जब रेशम का आपको ये बताना है वो रेशम कैसा बनता है, कैसे उसकी प्रक्रिया होती है, तो एक एक करके हम बताएंगे, ठीक है। सबसे पहला आता है छटाई करना, जिसे सॉर्टिंग कहते हैं। जो रेशम एक प्राणिज होता है, वो कोकून से प्राप्त किया जाता है। तो उसमें सबसे पहले छटाई करेंगे, उसके बाद आपका आता है रील बनाना, ठीक है। रील बनाना, उसके जो, जो कीड़ों से निकलता है धागा, उसी से हम क्या करते हैं, रील बनाते हैं। फिर दूसरा आता है थ्रोइंग, ये हो गया तीसरा, दूसरा हो चुका, तीसरा है ये थ्रोइंग। चौथा है कताई करना। पांचवा आता है आपका इसमें गोंद छुड़ाना, उसमें एक प्रकार का गोंद होता है जिसे डिगमिंग कहते हैं। छठा इसमें छठा आएगा आपका भारण, वेटिंग, ठीक है, ये आपका सही क्रम है। फिलामेंट कोर्स डुपियन नॉइल किसके प्रकार है? ये सभी आपके रेशम के प्रकार है। रेशम के कई प्रकार के पाए जाते हैं, तो इन सभी के प्रकार है, कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है यहाँ से। आ, सिल्क विज्ञान को क्या कहते हैं? तो सेरिकल्चर कहते हैं। lt में आया था क्वेश्चन। हाँ, एक चीज़ और यहाँ पे देख लीजिए, जो रेशम का उत्पादन कीड़ों से होता है, तो वो कीड़ों का चरण है, उसका जो लाइफ होता है, पहले वो अंडा होता है, फिर लार्वा में आता है, फिर प्यूपा बनता है, बाद में वो कीड़ा बनता है। तो उसका पूरा प्रोसेस है अंडे से कीड़े तक का। तो ये क्वेश्चन आता है आपका सही क्रम लगाने का। फिर नेक्स्ट है प्रोटीन जो कच्चे रेशम से हो, कच्चे रेशम में होता है, तो उस प्रोटीन का नाम फाइब्रिन है। रेशम के, रेशम कीट के कपड़े पर कौन सी विशेष परिसज्जा प्रयोग की जाती है? तो when waiting प्रकार की परिसज्जा होती है जो रेशम में की जाती है।
नेक्स्ट है, रेशमी कपड़ों पर लगे धब्बों को छुड़ाया जा सकता है कौन सी विधि? अवशोषक विधि से, जिसमें आपको चोकर, बेसन, आटा, फ्रेंच चौक, मुल्तानी मिट्टी, नमक, ब्रेड का चूरा, टेलकम पाउडर, उसके ऊपर जो आपका दाग लगा उस पर, कपड़े पर जो दाग लगा होता है उस पर डाल के उसको साफ किया जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं? अवशोषक विधि। रेशम के कीड़ों की सबसे निष्क्रिय अवस्था है जिसमें वो कोकून, इसमें वो कोई भी एक्टिविटी नहीं कर पाता है। इसी के बाद क्या होता है, उसमें से रेशम प्राप्त किया जाता है। रेशम अथवा रेयॉन से निर्मित जीना वस्त्र है कौन सा? शिफॉन। रेशम एक डैश रेशा है, तो रेशम एक प्रोटीन युक्त तंतु होता है कि उसमें फैब्रिन नाम का एक प्रोटीन पाया जाता है। तंतु जो ताप का अच्छा सुचालक है वो कौन सा है? कपास। तंतु जिसकी पानी सोखने की क्षमता कम है तो सबसे कम रेशम, इसमें 10 प्रतिशत तक ये पानी सोख सकता है और ऊन सबसे ज़्यादा होता है 40 प्रतिशत तक। कथन अभिकथन इसमें दिया गया है। रेशम उतना ही लचीला होता जितना कि ऊन, तो ये गलत है, रेशम ऊन की जैसा लचीला नहीं होता। रेशम के रेशों में सिस्टीन कड़ियाँ भी होती हैं, तो ये भी गलत है, तो आर ए और आर दोनों ही आपका गलत है। डैश रेशे बाल की जलने की बदबू करते हैं, तो जो प्रोटीन युक्त रेशे होते हैं वो बाल के जलने जैसे बदबू करते हैं, क्योंकि बाल भी प्रोटीन तंतु होता है, तो प्रोटीन, ठीक है, प्रोटीन जलने में, और ये जितने भी रेशम भी है प्रोटीन का बना होता है, तो वो भी ऐसी ही उसकी स्मेल आती है। जंगली रेशम सूक्ष्मदर्शी के नीचे संवर्धित रेशम से भिन्न दिखता है, तो ये बिल्कुल सही कथन है, वो अलग ही दिखता है। तो आज के लेते ही नेक्स्ट वीडियो में इसके क्वेश्चन और सॉल्व करेंगे। अगर वीडियो पसंद आ रहा, आप चाहते हैं ऐसे वीडियो और आते रहे, तो आप कमेंट करके बताइए, और चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।